नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका चैनल Smart telecom. अभी तक हमारे आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।
तो आप देख सकते हैं कोई भी मैंने वीडियो स्किप नहीं की है, इसमें एफ आर पी लगी हुई थी। एक्चुअल में एफ आर पी bypass हो चुकी है, कोई भी हमने डोंगल यूज़ नहीं किया है। आपको नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका चैनल Smart telecom और मैं दुर्गेश। जैसा कि आप देख सकते हैं, आपके लिए मैं हमेशा वीडियो लाता रहता हूं फ्रेंड्स। तो मैं आज आपके लिए एक सैमसंग की बाईपास वीडियो जो फैल हो रही है बार बार, वो ट्रिक सीम ट्रिक फैल हो रही है, एक सैमसंग की एफ आर पी की मैं बात करूंगा। सबसे पहले तो आपको मैं एफ आर पी दिखा दूं फ्रेंड्स। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे ये सैमसंग का लेटेस्ट एफ आर पी है, जे सेवन फ़ोन है, ये जे सेवन फ़ोन है फ्रेंड्स, ये जे सेवन फ़ोन है। हम इसे नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद आप देखेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे भी नेक्स्ट करेंगे, ओके करेंगे। देखिए स्किप का बटन हाइड है फ्रेंड्स, मतलब हमारा ये एफ आर पी पे लगा हुआ है, ये फ़ोन हमारा एफ आर पी पे है और ये करंट लेटेस्ट का हेडफोन हम बोल सकते हैं। ये जे सेवन करंट सिक्योरिटी लगी हुई है, ट्वेंटी ट्वेंटी की सिक्योरिटी लगी हुई है। तो फ्रेंड इसको कैसे हम रिमूव करेंगे, हम इसको बाईपास तरीका जो है वो फेल हो रहा है वो मैं अभी आपको दिखाना चाहूँगा थोड़ा। देखिए फ्रेंड्स, आपने भी ये सीम मेथड कई बार ट्राई किया होगा, ये आप देख सकते हैं, ये सीम मेथड आपने भी एक आध दो बार ट्राई किया होगा, मैंने भी ट्राई किया है, बट ये फैल जा रहा है। मैं इसको बाईपास करके आपको दिखाऊंगा आपकी एफ आर पी में। इसको आप वीडियो को लास्ट तक देखें, आपको ये F R P hundred and ten percent remove किया हुआ दिखा मिलेगा आपको, आप देख सकते हैं। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखें, वीडियो थोड़ी बड़ी हो सकती है फ्रेंड, फिर भी आप वीडियो को लास्ट तक देखें। चलिए मैं आपको आगे दिखाता हूँ।
तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपने देखा, एक सैमसंग का फ़ोन था जो एफ आर पी पे जे सिक्स जे सेवन है, तो उसको हम हटाएंगे फ्रेंड्स। और आपको दिखाने के लिए मैंने दिखाया भी था सारी चीज़ें, तो वीडियो लंबी हो सकती है, तो देर ना करते हुए हम आगे सीधे काम पे चलते हैं। तो हमने उसकी फ़ाइल दिखा देते हैं और उसका कॉम्बिनेशन से हम उसको फ्लैश करेंगे कोई भी टूल। देखिए फ्रेंड्स, ये आपका सीम मेथड जो है वो बार बार एरर आएगा ही, बार बार आपका एरर मेथड आएगा ही। अगर आ रहा है, अगर हो जाएगा तो बहुत अच्छी बात है, आप बाईपास कर सकते हैं, बट अगर नहीं हो रहा है तो आपको यही मेथड यूज़ करना होगा फ्रेंड। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक देखें, पूरा देखें, स्टेप बाय स्टेप देखें, तब जाके आप इसकी easily F R P remove कर सकते हैं फ्रेंड। बहुत ही ईजी मेथड से आप इसे कर सकते हैं। उसके लिए आपको दो चीज़ की आवश्यकता होगी, कॉम्बिनेशन फाइल की और एक, एक इसकी फ्लैश फाइल की आवश्यकता होगी फ्रेंड्स। मैं आपको पहले बता दूं, इसकी एक कॉम्बिनेशन फाइल और एक इसकी आप फ्लैश फाइल की आवश्यकता होगी, जो कि हमने दोनों डाउनलोड करके रखी हुई है फ्रेंड्स। तो ये वीडियो आप लास्ट तक देखिए, मैं बताऊंगा आपको यहाँ पे जो जे सेवन है आपको पूरा लाइव करके मैं दिखाऊंगा। ये वीडियो अगर थोड़ी, अगर जिन्हें पता है, जिनके बाईपास हो जा रहे हैं, वो बिल्कुल ही अपना वो कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो मैं यही बताना चाहूँगा आपको कि फ्रेंड्स आप वीडियो को लास्ट तक देखें और आपको hundred and ten percent success होकर वीडियो मिलेगा। तो जैसा कि आपने देखा, आप देर न करते हुए वीडियो को हमने जैसे ही दिखाया कि आपको यहाँ पे कॉम्बिनेशन दिखा दी और आपको फ्लैश फाइल दिखा दी, फ्लैश फाइल इसकी दिखा दी। तो अब इसकी कॉम्बिनेशन के लिए हम इसके टूल लेंगे फ्रेंड्स, टूल ओडिन टूल लेंगे। हम कोई भी टूल अभी यूज़ नहीं कर रहे हैं। अगर देखते हैं कोई भी एरर आता है तो हम एरर के आपके सामने ही प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करेंगे, कोई भी अलग से हम कुछ भी नहीं करेंगे फ्रेंड्स। तो हम देखते हैं यहाँ पे फ्रेंड्स ओडिन। तो फ्रेंड्स I hope आपको अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। हमने यहाँ पे टूल खोल लिया है फ्रेंड्स, और यहाँ पे आपको डिवाइस मैनेजर खोल के भी रख लेना है, जिससे कि आपको पता चलेगा कि हमारे ड्राइवर डिटेक्ट हो रहे कि नहीं। फ्रेंड्स ये वीडियो लंबी हो सकती है, तो इस वीडियो को आपको लास्ट तक देखेंगे तो आपको सारी चीज़ें एक्चुअल में समझ में आएगी कि एक्चुअल में एफ आर पी bypass कैसे करते हैं सारी चीज़ें। अब हमें फाइल हमने जो स्टैक करके रखी है हमने ए पी से लेनी है। हम फाइल को लेंगे फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूँ डेस्कटॉप में फाइल रखी हुई है और ये आपका न्यू फोल्डर में है, और ये आपकी combination file, combination file single file होती है जो कि आपको ए पी में देना होता है फ्रेंड्स। अब आपको यहाँ पे फ़ोन को कनेक्ट करना है। फ़ोन को कनेक्ट करने के लिए डाउनलोड मोड पे हम फ़ोन को कनेक्ट करेंगे। डाउनलोड मोड पे फ़ोन को कनेक्ट करना है। डाउनलोड मोड लाने के लिए आपको पता ही है फ़ोन को कैसे डाउनलोड मोड में लाते हैं, नहीं पता है तो चलिए वो भी बता देते हैं। वॉल्यूम डाउन और मेनू और आपको पावर की एक साथ प्रेस करनी है, आपका डाउनलोड मोड पे चला जाएगा फ्रेंड्स। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने फ़ोन को डाउनलोड मोड पे कनेक्ट कर दिया है। डाउनलोड मोड या ओडिन मोड आप बोल सकते हैं इसे। आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे मॉडम्स में जाएंगे तो आपका Samsung mobile U S B driver हमारा कनेक्टेड हो गया है। अब ये थोड़ा सिस्टम की फाइल, अब ये यहाँ पे आप देख सकते हैं friends M D five error आ रहा है फ्रेंड्स। एक आपको एरर यहाँ पे दिख रहा होगा, आप कोई सा भी आप टूल लेंगे यहाँ पे एक एरर आ रहा है, तो कोई दिक्कत नहीं है फ्रेंड्स, हम इसको एरर को प्रॉब्लम को अभी सॉर्ट आउट कर देंगे। इसके लिए हम इसका मिरेकल थंडर यूज़ कर सकते हैं, क्रैक यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने बोला था कोई भी बॉक्स मैं यूज़ नहीं करूँगा फ्रेंड, इसको बाईपास करके ही आपको प्रॉपर तरीके से दिखाऊंगा। तो आपने देखा कि वो फाइल जो हमारी थी वो इनक्रप्टेड बाइनरी रिजेक्टेड फाइल बता रही थी, पर इसी फाइल को हम फ्लैश करेंगे फ्रेंड्स मिरेकल थंडर क्रैक से करेंगे, जो कि आप देख सकते हैं स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ों को आप देखेंगे, कोई भी आ, फेक वीडियो नहीं है, सारी चीज़ें हम आपके सामने दिखा रहे हैं। तो आप देख सकते हैं जैसा भी है यहाँ पे आ, बस क्रैक खुल जाएगा। मैं क्रैक के थ्रू आपको दिखा दूंगा कि कैसे उसको ईजिली अनलॉक करते हैं, सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप आपको करके दिखाएंगे। तो क्रैक खुलने में थोड़ा सा वक्त लग रहा है फ्रेंड्स। तो जैसा कि देख सकते हैं क्रैक हमारा ओपन हो चुका है। अब क्रैक हमारा ओपन हो गया है तो हम इसमें सैमसंग में जाएंगे फ्रेंड्स। सैमसंग में जाने के बाद आपको कोई भी फेक वीडियो नहीं, तो पोर्ट स्कैन करना है, तो सैमसंग का पोर्ट हमारा ले लिया है, तो राइट फ्लैश करना है फ्रेंड। पी डी ए आपकी सिस्टम की फाइल होती है, पी डी ए ए पी में जाना है आपको। मैंने कोई भी बॉक्स या डोंगल यूज़ नहीं किया है फ्रेंड्स। अब आपको जाना है यहाँ पे
मैं आपको बता दूं, कॉम्बिनेशन कॉम्बिनेशन में जाने के बाद जो फाइल आपकी इनक्रप्टेड बता रही थी, ख़राब बता रही थी, उसी फाइल को हम फ्लैश करेंगे। अब आपको स्टार्ट बटन दबा देना है सिंपली। आप देखेंगे कि आपके यहाँ पे फ्लैशिंग स्टार्ट हो गई है फ्रेंड्स। जो फाइल ख़राब बता रही थी फ्रेंड्स, जो फाइल आपकी ख़राब आ रही थी, वही फाइल मैं बता दूं आपको यहाँ पे फ्लैशिंग होना स्टार्ट हो गया है फ्रेंड्स। तो I hope, इसीलिए मैं बोलता हूँ कि आपको हर एक स्टेप से चेक करना होता है। अगर आपका ओडिन टूल से काम नहीं कर रहा है, आपको एक टूल भी चेंज करना था, पर हमने दो तीन टूल चेंज कर लिया था, उसमें एम डी फाइव का एरर ही आ रहा था। तो फ्रेंड्स I hope आपको बहुत अच्छी लग रही होगी वीडियो, आप लास्ट तक देखेंगे। वही फाइल हमने ले ली है जो कि फाइल बता रही थी, और ये दोनों फाइलें मैं बताऊंगा आपको फ्रेंड्स, ये दोनों फाइलें आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगी, जिससे आप डाउनलोड करके आपकी ईजिली आप बाईपास इसकी एफ आर पी कर सकते हो। ये आप दो दो मैं डिस्क्रिप्शन के लिंक में मैं इसके लिंक दे दूंगा, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। तो जैसा कि आप देखा कि यहाँ पे फाइल जो हमारी ख़राब थी वही फाइल राइट हो रही है फ्रेंड्स। तो जैसा देख सकते हैं हमारा ये कम्प्लीटली प्रोसेस हो चुका है। मैं इसको वीडियो को भी थोड़ा सा आपको दिखाऊंगा कि एक्चुअल में हुआ कि नहीं हुआ। फ्रेंड्स मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा, मैं इस वीडियो को रोकूंगा और आपको मोबाइल के थ्रू दिखाऊंगा।
केवल फ्रेंड्स लगा ही हुआ है फ़ोन को, वही फ़ोन है जो आपको हमने दिखाया था, ये फ़ोन वही दिखाया था जो आपका सीम मेथड काम नहीं किया था फ्रेंड्स, ये वही फ़ोन है। और आप देख सकते हैं combination hundred and ten percent जो हमारी फाइल ख़राब आ रही थी, इनक्रप्टेड आ रही थी, वही फाइल को हमने फ्लैश कर दिया फ्रेंड्स। देख सकते हैं यहाँ पे फैक्ट्री बाइनरी आ चुका है, मतलब हमारी बहुत ही ईजिली तरीके से हमारी जो ये वही फ़ोन है जो हमने आपको दिखाया था फ्रेंड्स, सारी चीज़ें। तो ये फ़ोन की एफ आर पी आप देखे होंगे, मैंने सीम भी लगाया हुआ है और उसके बारे में बताया भी था कि सीम मेथड बार बार फेल हो रहा था, सीम मेथड से बाईपास नहीं हो पा रहा था। तो फ्रेंड्स आपको यही करना है। <coughs> देख सकते हैं इसमें बाइनरी फुल रोम चढ़ जाएगा। तो आप देख सकते हैं हमारी कॉम्बिनेशन फ्लैश हो चुकी है। अब कॉम्बिनेशन फ्लैश हो चुकी है तो फ्रेंड्स आपको सेटिंग में जाना है। आपको मैं बताऊंगा यहाँ पे सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे लॉक लगा देना है। फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपको यहाँ पे लॉक लगा देना है। आपको मैं दिखा दूंगा सारी चीज़ें। आपको यहाँ पे सिक्योरिटी में जा करके फ्रेंड्स, आपको यहाँ पे सिक्योरिटी में जा करके आपको यहाँ पे पैटर्न लगा देना है, कोई सा भी पैटर्न लगा देना है, कोई सा भी पैटर्न आपको लगा देना है। ये आपको प्रोसेस करना ही करना है, ये बाईपास का प्रोसेस है। आप देख सकते हैं मैंने पैटर्न लगा दिया फ्रेंड्स। तो आपका फ़ोन मैं आपको दिखाना चाहूँगा डिवाइस मैनेजर खोल के कि हमारा फ़ोन ए डी बी मोड पे कनेक्टेड है। अब मैं आपको अपने पीसी में दिखाऊंगा आगे।
तो जैसा कि आपने देखा फ्रेंड्स, हमने यहाँ तक कॉम्बिनेशन तक हमने कर लिया है। अब कॉम्बिनेशन के बाद हमने आपको दिखाया भी था कि आपको एक पैटर्न लगाना है वहाँ पे जा करके। अब यहाँ पे जैसा कि आप देख सकते हैं हमारा यहाँ पे डिवाइस मैनेजर खुला हुआ है, डिवाइस मैनेजर खुला हुआ है फ्रेंड्स। आप देखेंगे यहाँ पे सैमसंग एंड्रॉयड इंटरफेस का हमारा ए डी बी इनेबल भी हो चुका है। तो हम एक बार जा करके एंड्रॉयड में जाएंगे फ्रेंड्स और यहाँ पे ए डी बी एक्स्ट्रा में जाएंगे और यहाँ पे एफ आर पी रीसेट भी एक बार इसकी हम कर देते हैं फ्रेंड्स। जैसा कि आप देख सकते हैं, आप नहीं भी कर सकते हैं क्योंकि वो काम हो चुका है, फिर भी आप एक बार ये आपका मिरेकल थंडर खुला हुआ है तो एक बार जा करके आप ए डी बी से आप इसकी एफ आर पी भी रिमूव कर सकते हैं फ्रेंड्स। जैसा कि आप देख सकते हैं अब फ़ोन हमारा रिबूट होगा, ये देखिए हमारा फ़ोन रिबूट होगा और उसके बाद आप देख सकते हैं ये हमारा हो चुका है। अब इसका काम हो चुका है, हम इसे बंद कर देंगे फ्रेंड्स। ये हमारा फ़ोन रिबूट हो चुका है, अब हम इसे बंद कर देंगे। तो अब फ्रेंड इसको क्या करना है, कुछ भी नहीं करना है आपको। ये आपका बाईपास हो चुका है फ्रेंड्स, फ़ोन बाईपास हो चुका है। अब आपको सिंपली इसको फ्लैश फाइल से फ्लैश कर देना है फ्रेंड। इसको सिंपली आपको फ्लैश फाइल से फ्लैश कर देना है। तो फ्लैश करने के लिए मैं आपको बताऊंगा। अब जैसा कि हमने फाइल आपको दिखाया था तो बी एल को बी एल में देना है। बैक जाएंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे आप जहाँ पे हमने फाइल को रखी हुई है हम वहाँ पे जाएंगे। ये अब इसकी फ्लैश फाइल से हम इसको फ्लैश कर देंगे, जे सात सौ एक एफ। अब इसकी फ्लैश फाइल से हम इसको फ्लैश कर देंगे। तो हमने बी एल लिया था, तो सबसे पहले बी एल को बी एल वाली फाइल में दे देंगे, सी पी को सी पी फाइल दे देंगे फ्रेंड्स। अब इसमें C S C C S C दे देंगे। अब इसमें फ्रेंड्स आप देख रहे होंगे C S C C S C हमने दे दिया है। सी एस सी फ्रेंड्स आपको मैं बता दूं, सी एस सी आपको होम देना है फ्रेंड्स। मैं आपको फिर से बोल रहा हूँ, सी एस सी आपको होम देना है। और होम देने के बाद फ्रेंड्स अब आपको ए पी सिस्टम की फाइल देनी है, ए पी सिस्टम की फाइल देनी है फ्रेंड्स। इसमें थोड़ा सा वेट टाइम लगेगा क्योंकि ये हैवी फाइल होती है, हैवी एम बी की फाइल होती है, थोड़ा सा इसमें टाइम लगेगा फ्रेंड्स। तो इसके लिए मैं वीडियो को थोड़ा सा रोक देता हूँ। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा ये देखिए सारी फाइलें लोड हो गई है। अब हमें फ़ोन को डाउनलोड मोड पे फिर से कनेक्ट करना है और डाउनलोड मोड पे कनेक्ट करने के बाद बस हमें सिंपल स्टार्ट बटन दबा देना है फ्रेंड्स और हमारी फ्लैशिंग स्टार्ट हो जाएगी। तो I hope आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लग रही होगी फ्रेंड्स। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा कॉम बना चुका है, पोर्ट हमारा डिटेक्ट हो चुका है। आपको हम फिर से दिखा देते हैं। आपको यहाँ पे मॉडम्स में जाना है, सैमसंग यू एस बी पोर्ट हमारा बना लिया है। अब सिंपली हमें स्टार्ट बटन पे दबा देना है और आप देख सकते हैं हमारी फ्लैशिंग स्टार्ट हो गई है फ्रेंड्स। तो I hope आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लग रही होगी। तो वीडियो को आप लास्ट तक देखें, जिसमें हम कोई भी वीडियो को स्किप नहीं कर रहे हैं, आपको बाईपास का बेस्ट तरीका बता रहे हैं। इसकी फाइल की लिंक हम डिस्क्रिप्शन पे दे देंगे, जिसमें आप कभी भी जे सेवन आपके पास आए आप उसे बहुत ही अच्छी तरीके से बाईपास कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो I hope हमने कुछ भी नहीं स्किप किया है, आपको लाइव दिखाया है कि कैसे हमें फ़ोन को बाईपास करना है। आपका अगर सिम मेथड फेल हो रहा है तो कैसे फ़ोन को हम बाईपास करें। तो फ्रेंड्स I hope ये वीडियो आपको बहुत अच्छी लग रही होगी, तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें फ्रेंड्स। तो फ्लैश हो रहा है। तो दोस्तों आप हमारे चैनल में अगर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा लें, जिससे हमारे नए वीडियोस आपको हमेशा मिलते रहेंगे फ्रेंड्स। तो वीडियो ये थोड़ी सी बड़ी है तो इसको आप लास्ट तक देखेंगे तो सारा स्टेप बाय स्टेप आपको समझ में आ जाएगा फ्रेंड्स। हमेशा आपको डिवाइस मैनेजर खोल के रखना होता है और आपकी सैमसंग की आप देख रहे हैं मैंने कोई सा भी डोंगल यूज़ नहीं किया है, बिना किसी डोंगल के इसकी एफ आर पी हमने हटाई है, बिना किसी डोंगल के। ओडिन टूल है बट हमने कोई सा भी डोंगल यूज़ नहीं किया है और इसकी एफ आर पी हम ईजिली रिमूव कर दी है, जो कि आपके सामने अभी दिखाएंगे हुआ कि नहीं हुआ, सारी चीज़ें आपको दिखाएंगे फ्रेंड्स। तो लगभग लगभग हमारा ये फ्रेंड्स देखिए कंप्लीट हो चुका है, फ्लैशिंग हमारी कंप्लीट हो गई है फ्रेंड्स। अब आपको हम अपने मोबाइल के थ्रू दिखाएंगे कि हमारा फ़ोन हंड्रेड परसेंट सक्सेस हुआ कि नहीं हुआ फ्रेंड्स। हिडन की फाइल जारी, रिस्टार्ट हो चुका है फ़ोन। अब मैं यहाँ पे इसको रोकूंगा।
आप देख सकते हैं फ्रेंड्स फ़ोन डाटा केबल से लगा हुआ है और फ़ोन हंड्रेड परसेंट सक्सेस हो चुका है। हमारी फ्लैशिंग भी कंप्लीट हो चुकी है फ्रेंड, और वो वही फ़ोन है और डाटा केबल से लगा ही हुआ है। तो I hope ये देखते हैं कि हंड्रेड परसेंट सक्सेस हुआ कि नहीं हुआ। ये वीडियो आप लास्ट तक देखिएगा, मैं कोई भी वीडियो स्किप नहीं कर रहा हूँ फ्रेंड्स, आप इसे लास्ट तक देखिए, तब आपको प्रॉपर समझ में आएगा कि एक्चुअल में वीडियो सही है या फेक है। तो मैं वीडियो कोई भी फेक नहीं डालता हूँ अपने चैनल में फ्रेंड्स, तो ज़्यादातर ये हमारे स्टूडेंट्स और हमारे सब्सक्राइबर के लिए होता है। तो आप इसमें देख सकते हैं सारी चीज़ें फ्रेंड्स, और ये वही फ़ोन है। अब ये थोड़ा सा बूटिंग प्रोसेस करेगा और मैं कोई भी स्किप नहीं कर रहा हूँ वीडियो को फ्रेंड्स, आपके सामने प्रॉपरली ये फ़ोन दिखा रहा हूँ। जे सेवन नेक्स्ट था पर ये कोर हो गया है। आप इसे फिर से फ्लैश कर सकते हैं। आप इसके चालू होने के बाद आप इसकी अपडेट फाइल डाल देंगे तो ये जे सेवन नेक्स्ट फिर से हो जाएगा, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है फ्रेंड्स। तो देख सकते हैं फ़ोन हमारा स्टार्टिंग प्रोसेस में है, हम आपको कहीं भी स्किप नहीं कर रहे हैं वीडियो को, आपको लास्ट तक दिखाएंगे कि एक्चुअल में हो रहा है कि नहीं हुआ, हमारी एफ आर पी हटी कि नहीं हटी फ्रेंड्स। तो हम इसे आपको लास्ट तक दिखाएंगे, कोई भी वीडियो स्किप नहीं कर रहे हैं। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स ये कम्प्लीटली प्रोसेस हो रहा है और ये आ, बहुत जल्दी कंप्लीट हो जाएगा फ्रेंड्स। आप देख सकते हैं और देखते हैं रिस्टार्ट हो रहा है, एफ आर पी ईज़िली remove हुई कि नहीं हुई फ्रेंड्स। तो I hope F R P remove हो हो गई है। आपको मैंने पैटर्न डालने के लिए बोला था, आपको एक पैटर्न डालना था फ्रेंड्स।
तो आप देख सकते हैं कोई भी मैंने वीडियो स्किप नहीं की है, इसमें एफ आर पी लगी हुई थी। एक्चुअल में एफ आर पी bypass हो चुकी है, कोई भी हमने डोंगल यूज़ नहीं किया है। आपको फाइलों का यूज़ किया है कॉम्बिनेशन, और उसके बाद फ्लैश फाइल को हमने यूज़ किया है, उसके बाद इसको फ्लैश कर दिया है फ्रेंड्स। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे अब इसकी प्रोसेस स्टार्ट है। जैसा कि देख सकते हैं फ्रेंड, ये इस तरीके का आपको दिखेगा। तो इसमें से आप कोई भी एंड्रॉयड सिस्टम ले सकते हैं, एंड्रॉयड या कोई भी ले सकते हैं। आप इसको बस वन क्लिक करना है, नेक्स्ट करना है, और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स हमारा phone hundred percent bypass F R P हो चुका है। जैसा कि आप देख सकते हैं फ़ोन हमारा ईज़िली तरीके से ऑन हो चुका है फ्रेंड्स, कोई भी डैमेज नहीं हुआ है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे सब कुछ सिक्योरिटी की फाइलें, सारी फाइलें हैं यहाँ पे। तो I hope ये वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी फ्रेंड्स। आप देख सकते हैं कोई भी डैमेज नहीं हुआ, सारा सिस्टम हमारा ओके हो चुका है फ्रेंड्स। तो I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, और अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.